नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। पीएम मोदी ने Telangana को दी बड़ी सौगात, छप्पन हजार करोड़ रुपए की योजनाओं का किया शिलान्यास और उद्घाटन। विपक्ष पर जमकर बरसे पीएम ने कहा, बीआरएस और कांग्रेस एक ही थाली के चट्टे बट्टे। लालू प्रसाद यादव पर पलटवार करते हुए पीएम मोदी ने दिया परिवारवाद के खिलाफ नया नारा। Shah Nadda समेत बीजेपी के तमाम बड़े नेताओं ने सोशल मीडिया के बायो में लिखा मोदी का परिवार। आज फिर ईडी के सामने पेश नहीं हुए Kejriwal. वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 12 मार्च के बाद पेशी की रखी शर्त पर ईडी ने ठुकराई Kejriwal की मांग। वोट के बदले नोट मामले में सुप्रीम कोर्ट का ऐतिहासिक फैसला, सदन में नोट लेकर दिया वोट या भाषण तो अब चलेगा केस। सांसदों विधायकों को कानूनी छूट से इनकार, पीएम मोदी ने फैसले का किया स्वागत। आंदोलनकारी किसानों को बड़ा झटका, किसान आंदोलन पर दाखिल याचिका सुनने से सुप्रीम कोर्ट का इनकार। सुप्रीम कोर्ट ने कहा सिर्फ publicity के लिए दायर न करे याचिका। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात पीएम मोदी के Telangana दौरे की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज Telangana में बिजली, रेल, सड़क क्षेत्रों से संबंधित छप्पन हजार करोड़ रुपए की कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि मोदी की गारंटी का मतलब गारंटियों की गारंटी। आगे परिवारवाद पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि परिवारवादी पार्टियां अलग हो सकती हैं, लेकिन इनके चरित्र एक ही जैसे होते हैं। जैसे टीआरएस के बीआरएस बनने से कुछ नहीं हुआ, वैसे ही Telangana में टीआरएस के बाद कांग्रेस के आने से भी कुछ नहीं होगा। मंच से पीएम मोदी ने विपक्ष पर जमकर हमला बोला। बड़ी बात यह है कि मंच पर पीएम मोदी के साथ मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी भी मौजूद रहे। आदिलाबाद में जनसभा के दौरान रेवंत रेड्डी ने गुजरात मॉडल की तारीफ की, साबरमती रिवर फ्रंट का भी जिक्र किया, पीएम मोदी को अपना बड़ा भाई बताया। आज जिस तरह से रेवंत रेड्डी ने पीएम मोदी की तारीफ की है, ये बात राहुल गांधी को हजम नहीं हो रही होगी।
देखिए, मुझे लग रहा है कहीं ये तो पार्टी नहीं बदलने वाले, क्योंकि गुजरात से एक और खबर आ गई अर्जुन मोढवाडिया साहब जो है उन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो खैर वो बात तो अलग है। प्रधानमंत्री मोदी क्या कर रहे हैं साउथ में? साउथ पे टारगेट है 129 सीट्स के अंदर 60 का लक्ष्य है और इसलिए प्रधानमंत्री मोदी Telangana में उन्होंने केंद्र सरकार के खजाने खोल दिए और मुख्यमंत्री के सामने ही बहुत सारी बातें कर दी। एक और जो बड़ी चीज जो कैंपेन साउथ इंडिया के अंदर चल रहा है वो परिवारवाद के खिलाफ स्पेशल एम्फेसिस दिया जा रहा है। अभी मैं एक वीडियो देख रहा था और इतना वो वीडियो स्ट्राइकिंग है कि बगल में बैठे हुए चिदम्बरम के बेटे और इधर बैठी हुई है के कविता और बीच में बैठे हुए भारतीय जनता पार्टी के तमिलनाडु के अध्यक्ष अन्नामलाई, और वो उन्होंने जो बातें कही कि देखिए मेरे पिताजी छठे पास थे, मेरी माँ चौथे पास, वो ढंग एजुकेटेड नहीं थी, गरीब किसान परिवार से मैं उठ के यहाँ तक आया हूँ और मैं यहाँ पे इतने अच्छे ऑडियंस टेलीविजन चैनल के सामने मैं यहाँ पे बैठा हूँ, ये मैंने हासिल किया है। I have worked hard to sit here, ये मेरा अचीवमेंट है। ये अगल बगल जो बैठे हुए लोग हैं ये किसी के पिताजी कुछ है, किसी के चाचा कुछ है, ये परिवारवाद। तो एक नया जिसको कह सकते हैं कि राजनीति प्रधानमंत्री मोदी जो लगातार कर रहे हैं वो परिवारवाद के जरिए उस पे हमला करके विपक्ष को नेस्तो नाबूद करना चाह रहे हैं। साथ में ये जो विकास की जो गारंटी है वो तो कमाल का है। कांग्रेस पार्टी के मुख्यमंत्री रेड्डी साहब को भी कहना पड़ गया कि प्रधानमंत्री मोदी की अगर अच्छी दृष्टि Telangana पे पड़ जाए तो हम भी विकास कर लें। तो ये फर्क पड़ता है। शायद कोई दूसरा मुख्यमंत्री या कोई और मुख्यमंत्री किसी दूसरे प्रधानमंत्री के सामने इस तरह की बातें नहीं किया हो।
बिल्कुल, तो पीएम मोदी लगातार विपक्ष पर प्रहार कर रहे हैं। साथ ही आज Telangana में लालू प्रसाद यादव के परिवार वाले बयान का पीएम मोदी ने तगड़ा जवाब दिया है। पीएम मोदी ने कहा, इन्हें बताना चाहता हूं कि मेरा देश 140 करोड़ देशवासी मेरा परिवार है। मैं जब भी परिवारवाद की राजनीति की बात करता हूं तो विपक्ष के लोग कहते हैं कि मोदी का तो कोई परिवार ही नहीं है। उन्होंने कहा कि देशवासियों के लिए बचपन में घर छोड़ा था, इन्हीं के लिए जीवन खपा दूंगा। पीएम की स्पीच के कुछ देर बाद ही बीजेपी नेताओं ने अपने एक्स प्रोफाइल पर नाम के आगे मोदी का परिवार लिखना शुरू कर दिया। तमाम बड़े नेताओं ने एक सुर में कहा, हम हैं मोदी परिवार। पहले मैं भी चौकीदार और अब मोदी का परिवार। क्या इसे चुनावी कैंपेन माना जाए?
देखिए, आप बैल मुझे मार, विपक्ष के पास कोई नैरेटिव नहीं है। क्या तमाशा हुआ पटना के अंदर में?
आपका पोस्टर बॉय लालू यादव, और आप लालू यादव को आगे करके प्रधानमंत्री मोदी को हरा देंगे? ये बुद्धि भ्रष्ट हो गई विपक्ष वालों की। और किस तरह की भाषा, घटिया। ये तो वही है कि चौकीदार चोर है, उसमें आप हार गए 2019। चाय वाला आपने कह दिया, आप हार गए 2014, और 2024 में कि तुम्हारा परिवार नहीं है। और बड़ी बेशर्मी के साथ लालू यादव कह रहे थे कि जिसको बड़ा परिवार है उसको परिवार, अरे तुम वहां खड़े होकर के अपने दोनों बेटे को हाथ करके उसको लॉन्च कर रहे हो, क्या इन, दो, इन दोनों को आशीर्वाद देना, ये घर का, ये मोहल्ले की क्या किस तरह की राजनीति है? और वहां बेवकूफों की तरह वहां पे वामपंथी लीडर बैठे हुए हैं। इनकी मती मारी गई है और आपने मौका दे दिया परिवार का कि परिवार नहीं है, लीजिए अब संभालिए। सोशल मीडिया में तमाम भारतीय जनता पार्टी के समर्थक, पहले लीडर्स ने किया, अब तमाम समर्थक मोदी का परिवार, मोदी का परिवार, अपने नाम के आगे जो है मोदी का परिवार लिख रहे हैं। अब रोको इसको। एक तो चुनाव आप हार रहे हो, आपके पास कोई मुद्दे नहीं है, आपके पास नैरेटिव नहीं है, आपके पास चेहरा नहीं है, आप में यूनिटी नहीं है, टूट फूट हो रहा है हर तरफ, और उसके बाद आप टारगेट करो। ये बेसिकली ये अपनी हार से सीखने वाले नहीं है। मोदी के घृणा में ये लोग मोदी को गालियां दे देकर अपनी जो है मुसीबत जो है सिर पे लेकर के आ रहे हैं।
जी, अब बात दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की, जो अब अच्छे से समझ चुके हैं कि जैसे ही उनका सामना ईडी से होगा, ईडी केजरीवाल को उसी दिन गिरफ्तार कर लेगी और इसी गिरफ्तारी के डर से केजरीवाल ईडी के सामने पेश नहीं हो रहे हैं। ईडी के आठवें समन पर आज केजरीवाल की पेशी होनी थी, पर आज फिर केजरीवाल ईडी के सामने पेश नहीं हुए। पर इस पर केजरीवाल ने नई चालाकी चली है। केजरीवाल ने ईडी के समन का जवाब देते हुए कहा कि ईडी का समन गैर कानूनी है, लेकिन फिर भी वो जवाब देने को तैयार है। केजरीवाल ने ईडी से 12 मार्च के बाद की कोई तारीख मांगी है। इसके साथ ही केजरीवाल ने एक और शर्त रखी है कि वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की मदद से ईडी के सामने पेश होंगे, पर केजरीवाल की शर्त को ईडी ने साफ-साफ ठुकरा दिया। ईडी ने केजरीवाल की शर्त को तो ठुकरा दिया, अब क्या करेगी ईडी? क्या नौवां समन जाएगा?
देखिए, मुझे तो लगता है ये कौन सी दुनिया में केजरीवाल रहता है। आदत तो निहायत ही मूर्ख व्यक्ति है कि इसके सारे दोस्त जेल के अंदर हैं ईडी के कार्रवाई के तहत। अभी तक इनको समझ में नहीं आया कि ईडी जो है वो जो उनके क्वेश्चनिंग का जो तरीका है, जो नियमावली है, उसके मुताबिक वो किसी से भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से पूछताछ नहीं कर सकता।
क्योंकि जब आप अपना स्टेटमेंट देते हैं बाकायदा उसको लिखना पड़ता है, उस पर साइन करना पड़ता है। राहुल गांधी को बुलाया, राहुल गांधी चले गए, आप जो है कानून बता रहे हो और शर्त भी रख दी, तो ये बेकार की चीजें हैं। kejriwal को मालूम है। और मुझे लग रहा है कि एक और आज झटका लगा है बहुत तगड़ा। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कह दिया गया है कि जो तुमने दफ्तर खोल रखा है आम आदमी पार्टी का, वो नेशनल पार्टी का नेशनल ऑफिस दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पे जो है आईटीओ दिल्ली में, उसको इविक्शन ऑर्डर दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 15 जून की तारीख दी गई है कि आप इमीडिएटली इसको खाली करें। तो आप देखिए, आप एक बार किसी चीज से लोगों को बेवकूफ बना सकते हैं, एजेंसियों को एक बार धोखा दे सकते हैं, कोर्ट को एक बार धोखा दे सकते हैं, बार बार आपकी चालाकी चलते रहे। इतने भी अकलमंद, वैसे हिंदुस्तान की राजनीति के नटवर लाल हैं, लेकिन नटवर लाल भी पकड़ा गया था।
जी, अगली खबर में बात सुप्रीम कोर्ट के बड़े फैसले की। आज सुप्रीम कोर्ट ने 26 साल पुराने उस फैसले को पलट दिया जिसमें वोट के बदले नोट के तहत सांसदों को किसी भी कानूनी कार्रवाई से राहत मिली हुई थी। सुप्रीम कोर्ट की सात जजों की बेंच ने इस मामले पर सर्वसम्मति से फैसला सुनाया है। अब अगर सांसद पैसे लेकर सदन में भाषण या वोट देते हैं तो उनके खिलाफ मुकदमा चलाया जाएगा। सुनवाई के दौरान संविधान के अनुच्छेद 105 का हवाला दिया गया। कोर्ट ने कहा कि किसी को घूसखोरी की कोई छूट नहीं है, रिश्वत लेकर वोट देने पर अभियोजन को छूट नहीं दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का पीएम मोदी ने स्वागत करते हुए कहा कि ये फैसला देश में साफ सुथरी राजनीति को बढ़ावा देने वाला है, इससे लोगों में सिस्टम के प्रति विश्वास बढ़ेगा। आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही फैसले को पलट दिया है, ये कितना बड़ा ऐतिहासिक फैसला है।
देखिए, बड़ा ही ये शर्मनाक डिसीजन है। डिसीजन पर से नहीं, it's a bad commentary on our politician. Democracy में संसद सबसे सर्वोपरि है और वहां हम चोर उचक्कों को चुन के भेज रहे हैं क्या? सवाल यह नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दिया, सवाल यह है कि इस तरह के फैसले की जरूरत ही क्यों है? पैसे लेकर के, घूस खा करके आप सवाल पूछोगे? इस तरह के लोगों को यह डिसीजन नहीं कि उनको सजा मिलेगी, केस चलेगा, राजनीति से उसको बैन कर देना चाहिए। इस तरह का के कड़े कानून लाने की आवश्यकता है।
कि तुमने संसद की मर्यादा को का उसका उल्लंघन किया तो फिर आपको छोड़ा नहीं जाएगा। अब देखिए, अब ये केस कैसा है। राहुल गांधी की सरकार थी, उस समय कांग्रेस की सरकार थी, और घूस खाने वाले ये हेमंत सोरेन के पिताजी और उनके चार चार सांसद। <laughs> फिर अभी वो जेल में, बेटा भी जेल में, बाप भी जेल गया, सारे लोगों की ये कहानी है। तो आप देखिए कि किस तरीके से ये पूरा खेल हुआ है। लेकिन इस केस का जो इमीडिएट इफेक्ट पड़ने वाला है वो है ममता बनर्जी की मैडम मोइत्रा। मोइत्रा जी इसमें फंस जाएंगी। ये केस ऐसा है कि अब इनको संसद के सांसद के रूप में लिया गया गिफ्ट ये घूस कंसिडर होगा। अब ये केस सीबीआई ईडी सब चलेगा। हालत खराब हो रही होगी महुआ मोइत्रा की। तो ये इसका रेमिफिकेशन है। प्रधानमंत्री ने इसका स्वागत किया है, अच्छी बात है, लेकिन देश की जनता से ये सवाल पूछा जाना चाहिए कि हम काहे इस तरह के लोगों को हम चुन के भेजते हैं जिनके लिए हमें ये, ये सब दिन देखना पड़ता है। चोर उचक्कों को हम भेजेंगे संसद के अंदर, अगर ईमानदार लोग को हम भेजेंगे तो इस तरह के कानून की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन किसी को चाहिए ढाई ढाई लाख रुपए का बैग तो क्या किया जा सकता है। लालच बुरी बला है।
जी, आज की आखिरी खबर में बात सुप्रीम कोर्ट के एक और बड़े फैसले की, जिससे आंदोलनकारी किसानों को बड़ा झटका लगा है। दरअसल किसान आंदोलन को लेकर दाखिल याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई से साफ-साफ इनकार कर दिया। इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने याचिकाकर्ता को जमकर फटकार भी लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि publicity स्टंट के लिए इस तरह की याचिका दाखिल करना उचित नहीं है। याचिकाकर्ता की खेद याचना के बाद सुप्रीम कोर्ट ने याचिका वापस लेने की इजाजत दी। इस याचिका में गुहार लगाई गई थी कि कोर्ट सरकार को निर्देश दे कि किसान जिन मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं उन पर सरकार विचार करे, किसानों के साथ सरकार उचित व्यवहार करे। आज क्या कुछ हुआ सुनवाई में?
देखिए, सुनवाई के दौरान इसका निष्कर्ष यही है कि आप गए सुप्रीम कोर्ट के पास राजनीति के दृष्टि से कि सुप्रीम कोर्ट एक शब्द बोल दे। हालांकि सुप्रीम कोर्ट इस तरह का कोई आदेश नहीं देगी, ये तमाम लोगों को मालूम था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस के द्वारा बातचीत के दौरान कुछ ऐसी बात निकल आती, एक सेंटेंस दो सेंटेंस, तब ये दलाल मीडिया जो है उसको पिक कर लिया होता कि देखिए फटकार लगा दी, किसानों के साथ अन्याय कर रही है मोदी सरकार। यही इनकी मंशा थी। क्या प्ली लेकर के गए थे कि जो कोई भी रैशनल डिमांड है उसको आदेश किया जाए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि सरकार मान ले।
तो जज साहब ने कोई डिमांड नहीं की। इसका मतलब क्या है? इसका एक अर्थ ये भी निकल रहा है कि किसानों की मांग जो है वो रैशनल नहीं है, जायज़ नहीं है, नाजायज़ मांग लेकर के ये लोग तमाशा कर रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका के पीछे की राजनीति, रणनीति को वो भाप गए और इसलिए डांट के भगाया। वो तो जेल नहीं भेजा याचिकाकर्ता को, लेकिन इस तरह के ड्रामेबाज लोगों को जो आंदोलन के नाम पे पैसे कमा कमा कर, नाम कमा कर इलेक्शन के दौरान उम्मीदवारों से चंदा और उगाही का धंधा करते हैं, इन लोगों के खिलाफ तो कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए। इनमें से कौन सा किसान है? मैं सुन रहा था एक पंजाबी किसान ही बोल रहे थे कि इसमें कोई गरीब किसान नहीं है, तीन तीन लाख रुपए का तो म्यूजिक सिस्टम लगा करके रखा हुआ है ट्रैक्टर के ऊपर, इनको किस चीज की जरूरत है? जितने ट्रैक्टर्स नजर आते हैं सब ब्रांड न्यू। भाई सब कुछ तुम कर रहे हो, माल कमा रहे हो, किसके बदौलत? सरकार के ऊपर राजनीतिक दबाव डाल करके तुम हिंदुस्तान के जो टैक्स पेयर हैं, हम आप जैसे लोग जो मेहनत करके टैक्स देते हैं, तीस तीस परसेंट टैक्स चला जाता है लोगों का, और इन लोगों की तमाशी, इन लोगों के अय्याशी के लिए हम लोग अपनी मेहनत को इस तरह से बर्बाद करें। सुप्रीम कोर्ट ने सही काम किया है, इस तरह के लोगों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।